नंबर 20, nehru report 1928 ईस्वी। कांग्रेस द्वारा साइमन कमीशन का बहिष्कार करने पर भारत सचिव लॉर्ड बर्केनहेड ने 24 नवंबर 1927 ईस्वी को भारतीयों के सामने यह चुनौती रखी कि वे ऐसे संविधान का निर्माण कर ब्रिटिश संसद के समक्ष पेश करें जिसे सभी दलों तथा भारत की आम जनता का समर्थन व सहमति प्राप्त हो। कांग्रेस ने इस चुनौती को स्वीकार करते हुए 28 फरवरी 1928 ईस्वी को दिल्ली में सर्वदलीय सम्मेलन बुलाया, जिसमें 29 संस्थाओं ने भाग लिया। कुछ मौलिक बातों को निश्चित करने के बाद इसकी बैठक स्थगित हो गई और 10 मई 1928 ईस्वी को डॉक्टर अंसारी की अध्यक्षता में बंबई में इसकी दोबारा बैठक हुई, जहां पर भारत के संविधान का प्रारूप तैयार करने के लिए 9 व्यक्तियों की एक कमेटी नियुक्त की गई, जिसके अध्यक्ष पंडित मोतीलाल नेहरू थे। नेहरू जी के अतिरिक्त अन्य सदस्यों में Ali Imam, Shoaib Qureshi, M S Aney, M R Jayakar, Mangal Singh, Tej Bahadur Sapru, N M Joshi, G P Pradhan तथा सुभाष चंद्र बोस सम्मिलित थे। पंडित मोतीलाल नेहरू ने 10 अगस्त 1928 ईस्वी को अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत की, जिसे लखनऊ के सर्वदलीय सम्मेलन में सर्वसम्मति से स्वीकार कर लिया गया। किंतु 22 दिसंबर 1928 ईस्वी को जब रिपोर्ट कलकत्ता में पुनः विचार को रखी गई तो वहां सांप्रदायिकता ने अपना प्रभाव दिखाया। मुस्लिम लीग, हिंदू महासभा और सिख लीग के कुछ सांप्रदायिक रुझान वाले नेताओं ने इसे लेकर आपत्तियां की। फलस्वरूप राष्ट्रीय एकता का दरवाजा बंद कर दिया गया और सांप्रदायिक भावनाएं लगातार विकसित होती रहीं। नेहरू रिपोर्ट से सुभाष चंद्र बोस, पंडित जवाहरलाल नेहरू तथा सत्यमूर्ति जैसे अन्य युवा भी सहमत नहीं थे। नेहरू रिपोर्ट का आधार अधिराज्य का दर्जा अर्थात डोमिनियन स्टेट का था। नेहरू रिपोर्ट में भाषा के आधार पर प्रांतों का गठन तथा प्रांतों को स्वायत्त शासन देने की बात कही गई और सारी शक्ति केंद्रीय विधानसभा के प्रति उत्तरदायी भारत सरकार के हाथों में रखी गई। केवल विदेशी मामलों एवं सुरक्षा को ब्रिटिश नियंत्रण में रखा गया। इसी क्रम में नागरिक अधिकारों के संदर्भ में लोगों को भाषण देने, समाचार पत्र निकालने, सभाएं करने, संगठन बनाने आदि की स्वतंत्रता प्राप्त थी। नेहरू रिपोर्ट में सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व का विरोध किया गया तथा सभी वयस्कों को मतदान का अधिकार दिया गया। 1928 ईस्वी में कलकत्ता अधिवेशन की अध्यक्षता करते हुए मोतीलाल नेहरू ने कहा कि यदि सरकार नेहरू रिपोर्ट 31 दिसंबर 1930 ईस्वी तक स्वीकार नहीं करेगी तो कांग्रेस अहिंसक असहयोग आंदोलन शुरू करेगी। लेकिन सुभाष चंद्र बोस एवं जवाहरलाल नेहरू के दबाव के कारण यह समय एक वर्ष बढ़ाकर 31 दिसंबर 1931 ईस्वी कर दिया गया। इसी क्रम में सुभाष चंद्र बोस तथा जवाहरलाल नेहरू ने 1928 ईस्वी में इंडिपेंडेंस लीग की स्थापना की, जिसके माध्यम से इन्होंने देश के युवा वर्ग को स्वतंत्रता के प्रति आकर्षित किया। नेहरू रिपोर्ट को राष्ट्रवादी मुसलमानों ने तो स्वीकार कर लिया, किंतु मोहम्मद अली जिन्ना मुस्लिम संप्रदाय के लिए कुछ रियायतें चाहते थे। इन्होंने अन्य मांगों के अतिरिक्त केंद्रीय विधानमंडल में एक तिहाई मुस्लिम प्रतिनिधित्व की मांग की, जिसे कांग्रेस ने स्वीकार नहीं किया। फलस्वरूप जिन्ना डॉक्टर मोहम्मद शफी के नेतृत्व वाले रिपोर्ट विरोधी मुस्लिम गुट में सम्मिलित हो गए। इसी क्रम में मोहम्मद शफी तथा आगा खां ने दिल्ली में ऑल पार्टी मुस्लिम कांग्रेस का आयोजन किया, जिसकी अध्यक्षता आगा खां ने की। इस सम्मेलन में कांग्रेस के साथ कोई सहयोग न करने का निर्णय लिया गया। जिन्ना ने अपनी स्थिति को सुदृढ़ करने के लिए या नेहरू रिपोर्ट में मुसलमानों के लिए पृथक निर्वाचक मंडल की सुविधा न दिए जाने के कारण इसे अस्वीकार कर दिया और मार्च उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में चौदह सूत्री मांग प्रस्तुत की, जिनका विवरण इस प्रकार है। नंबर एक, केंद्रीय विधानमंडल में मुसलमानों का प्रतिनिधित्व एक तिहाई से कम न हो। नंबर दो, सांप्रदायिक समूहों का प्रतिनिधित्व देने के लिए पृथक निर्वाचन मंडल की व्यवस्था जारी रहे। नंबर तीन, समस्त विधानमंडलों और निर्वाचित निकायों में अल्पसंख्यकों का पर्याप्त एवं प्रभावपूर्ण प्रतिनिधित्व हो। नंबर चार, भारत का संविधान परिसंघात्मक हो तथा अवशिष्ट शक्तियां प्रांतों के पास हो। नंबर पांच, प्रांतों में एक समान स्वायत्तता हो। नंबर छह, पंजाब, बंगाल और उत्तर पश्चिमी प्रांत में कोई भी क्षेत्रीय पुनर्वितरण मुस्लिम बहुमत को प्रभावित न करे। नंबर सात, सभी संप्रदायों को धार्मिक स्वतंत्रता हो। नंबर आठ, कोई भी विधेयक या प्रस्ताव किसी विधानमंडल अथवा किसी अन्य निर्वाचित निकाय में पारित न हो यदि किसी संप्रदाय के तीन चौथाई सदस्यों ने उसका विरोध किया हो। नंबर नौ, उत्तर पश्चिमी सीमा प्रांत और बलूचिस्तान में संवैधानिक सुधार लाए जाएं। नंबर दस, सिंध को बंबई से पृथक करने का प्रस्ताव। नंबर ग्यारह, राज्य की संपूर्ण सेवाओं और स्थानीय स्वशासी संस्थाओं में मुसलमानों के लिए पर्याप्त स्थान आरक्षित हों। नंबर बारह, मुस्लिम संस्कृति, धर्म, पर्सनल लॉ और चैरिटेबल संस्थाओं को सुरक्षा प्रदान की जाए। नंबर तेरह, केंद्रीय मंत्रिमंडल और प्रांतीय मंत्रिमंडलों में मुसलमानों का कम से कम एक तिहाई प्रतिनिधित्व हो। नंबर चौदह, केंद्रीय विधानमंडल द्वारा भारतीय परिसंघ की इकाई एवं राज्यों की सहमति के बिना संविधान में संशोधन न किया जाए। मोहम्मद अली जिन्ना ने द्विराष्ट्र सिद्धांत का प्रतिपादन किया तथा 20 मार्च 1940 को लीग के लाहौर अधिवेशन में पाकिस्तान प्रस्ताव को पारित करवाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। नायडू ने जिन्ना को हिंदू मुस्लिम एकता का अग्रदूत तथा गांधी जी ने कायदे आजम कहकर संबोधित किया।